हेलो दोस्तों, देखिए बात करने वाले हैं soil science के 2021 के पेपर के बारे में। जल्दी से बात कर लेते हैं। सोडीय मृदा में पाए जाने वाले लक्षणों का समूह है, यानी कि सोडिक जो सॉइल होती है उसमें पाए जाने वाले लक्षणों का समूह है। इसका जो आपका राइट आंसर होगा वह होगा option B N A C L plus N A two C O three, यानी कि जो एल्कलाइन, जो आपकी सोडिक मृदा होती है इसका दूसरा नाम एल्कलाइन सॉइल होता है। और एल्कलाइन सॉइल का मतलब होता है एल्कली सॉइल और सेलाइन सॉइल दोनों का जब मिक्सचर होता है उसे हम एल्कलाइन सॉइल कह देते हैं। तो एल्कलाइन सॉइल में कार्बोनेट और सेलाइन सॉइल में जो है आपके क्लोराइड्स आयन पाए जाते हैं। तो एक आपका क्लोराइड्स है, दूसरा आपका कार्बोनेट है, इसलिए इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा ऑप्शन बी। ठीक है, उसके बाद पायराइट में पाया जाता है। पायराइट में देखिए आपका पायराइट जो होता है एफ ई एस टू, उसमें जो है आपका लगभग पायराइट जो होता है उसमें आपका बीस से बाईस परसेंट, बीस से बाईस परसेंट आपका एफ ई होता है और, और आपका बाईस से चौबीस प्रतिशत तक सल्फर होता है। ठीक है, ये जो है आपको कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए इसका जो आपका राइट आंसर होगा option D is the right answer, उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, वह तत्व जो अम्लीय मृदाओं में पौधों के लिए प्रायः कम होता है कौन सा होता है? तो जैसे आपका अम्लीय मृदाओं में कम होता है वह होता है आपका मॉलिब्डेनम। ठीक है, बिकॉज अम्लीय मृदाओं में यानी कि लो पीएच मान पर आपके जितने भी ट्रेस एलिमेंट होते हैं यानी कि वृहत पोषक तत्व होते हैं वह, वह सभी पाए जाते हैं, छोड़ करके, छोड़ करके मॉलिब्डेनम को छोड़ करके, except of molybdenum and boron. लेकिन बोरॉन थोड़ा होता है लेकिन मॉलिब्डेनम की बिल्कुल भी मात्रा नहीं पाई जाती है, बहुत कम मात्रा पाई जाती है। ठीक है, बात करें नाइट्रिफिकेशन अवरोधी खली है। नाइट्रिफिकेशन अवरोधी खली है नीम की खली। क्षारीय मृदाओं को सुधारने में मिलाया जाता है जिप्सम मिलाया जाता है। पीएच छः वाली मृदा कहलाती है अम्लीय मृदा कहलाती है। क्या कहलाती है? अम्लीय मृदा कहलाती है। उसके बाद वह मृदा जिसका पीएच मान साढ़े आठ से अधिक, साढ़े आठ से कम, विनिमयशील सोडियम प्रतिशत पंद्रह से कम, विद्युत चालकता चार ढाई साइमन मीटर से अधिक होती है, कहलाती है लवणीय मृदा कहलाती है। लवणीय मृदाएं जानी जाती हैं, लवणीय मृदाएं जो होती हैं वह जानी जाती हैं, तो लवणीय मृदा को हम सोलन चाक के नाम से जानते हैं, इसलिए इसका राइट ऑप्शन है सी सोलन चाक। ठीक है, किस मृदा को सुधारने में चूना सी ए सी ओ थ्री मिलाया जाता है? तो जो आपका सी ओ सी ओ थ्री मिलाया जाता है वह मिलाया जाता है आपका अम्लीय मृदा को सुधारने के लिए। लवण प्रतिरोधी फसल है वह है आपकी जौ, कौन सी है? जौ है। उसके बाद अम्लीय मृदा बनने के उत्तरदायी कारक हैं तो वह है आपका अधिक वर्षा। क्या है? अधिक वर्षा है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका alkali soil are generally found in, यानी कि क्षारीय मृदाएं मुख्यतः पाई जाती हैं शुष्क एवं अर्धशुष्क जलवायु में पाई जाती हैं। अवशोषित एच आयन और एल्यूमिनियम आयन मुख्य रूप से उत्तरदायी होते हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वह है आपका मृदा अम्लीयता में। ठीक है, अम्लीय मृदाओं में एफी की उपलब्धता होती है, एफई की उपलब्धता होती है उच्च, यानी कि अधिक पाया जाता है एफई, ठीक है। सार यानी कि S A R sodium absorption ratio, मृदा अवशोषित अनुपात होता है, क्या होता है? एन ए अपॉन, ये इसका फॉर्मूला है, इसको याद रख लेना, N A upon under root C A, C A यानी calcium ion plus magnesium ion under बटे दो, ठीक है। ये जो है इसका फार्मूला है, इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका कि भारत में कृषि पारिस्थितिक क्षेत्र हैं कितने हैं? बीस हैं, यानी कि एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स कितने हैं आपके? एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स जो हैं वह आपके बीस हैं, ठीक है। उसके बाद अगला जो है वह है आपका, अगला जो है वह है आपका भारत में लवण प्रभावित मृदा का क्षेत्रफल है। देखिए लवण प्रभावित मृदा का क्षेत्रफल जो है वह है आपका लगभग कितना, पैंतालीस लाख हेक्टेयर। कितना है? पैंतालीस लाख हेक्टेयर। लेकिन यहाँ पर मिलियन हेक्टेयर में दिया हुआ है, कितना दिया हुआ? मिलियन हेक्टेयर में। अब मिलियन हेक्टेयर में दिया हुआ है तो यहाँ पर मिलियन हेक्टेयर में बदलेंगे तो एक दस लाख का एक मिलियन होता है, दस लाख का एक मिलियन होता है। तो जब हम यहाँ पर मिलियन में बदलेंगे तो यहाँ पर चार पॉइंट पाँच पाँच मिलियन हेक्टेयर हो जाएगा। तो इससे जो मिलता जब मिलता जुलता जो आंसर है वह है बिल्कुल किनारे, या तो इसमें से होता उपरोक्त में से कोई नहीं, जब नहीं दिया है तो बिल्कुल पास में जो आ रहा है वह है आपका दस, तो दस मिलियन हेक्टेयर यहाँ पर मान लिया जाएगा, ठीक है। भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल तीन सौ उनतीस मिलियन हेक्टेयर या फिर तीन सौ अट्ठाईस पॉइंट सात मिलियन हेक्टेयर, यानी कि is the right answer D तीन सौ अट्ठाईस पॉइंट सात मिलियन हेक्टेयर। मृदा विज्ञान के जनक हैं वी डाकुचेव। छोटी अवनाल का गहराई होती है एक मीटर से कम होती है। उसके बाद मृदा कटाव मुख्यतः प्रभावित होता है, तो मृदा कटाव वर्षा की तीव्रता से ज़्यादा प्रभावित होता है। उसके बाद परत अपरदन देखा जाता है, परत अपरदन देखा जाता है गहरे ढलान वाली मृदा में, कहाँ पर? जहाँ पर गहरा ढलान होता है वहाँ पर। मृदा से गंदा मृदा युक्त, मृदा से गंदा मृदा युक्त धुंधला पानी बहना सूचक है उच्छल अपरदन, यानी कि स्प्लैश अपरदन का, ठीक है। उसके बाद निम्न में से वायु अपरदन का प्रकार नहीं है, बधिवर्धन यानी कि एक्सट्रसन, एक्सट्रसन, ठीक है। उसके बाद सर्वमान्य मृदा हानि समीकरण दिया है, किसने दिया था? विस्मायर एवं स्मिथ ने दिया था। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, अपर्दन को बढ़ावा देने वाली फसलें हैं, तो आपका मक्का, गेहूं, बाजरा, ये तीनों आपकी अपर्दन को बढ़ावा देती हैं। पीएच स्केल की खोज की थी एसपीएल सोरेनसन ने। पीएच पैमाने पर पीएच की सीमा होती है जीरो से चौदह तक, ठीक है। उभय प्रतिरोधी क्षमता अधिक होती है तो वह होती है आपकी किसकी? बालू की होती है, यानी कि सैंड की, ठीक है। झूम खेती प्रचलित है उड़ीसा में, कहाँ पर? उड़ीसा में, यानी कि साउथ में, ठीक है।
उसके बाद लवणीय मृदाओं का क्षेत्रफल है सबसे ज़्यादा कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान करनाल हरियाणा में स्थित है। निम्न में जलाक्रांत मृदाओं को सुधारने का उपाय है उचित जल निकास, ठीक है। मृदा में जलाक्रांत मृदाओं का क्षेत्रफल है भारत में, तो भारत में 60 लाख हेक्टेयर है जो कि हमने अपनी वीडियो में बताया है, लेकिन यहाँ पर पैंसठ लाख मिलियन हेक्टेयर मिला, मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, या तो उपरोक्त में से कोई नहीं होता, नहीं है, तो यहाँ पर पैंसठ लाख हेक्टेयर है जो कि इसका राइट ऑप्शन होगा। विद्युत चालकता मीटर नापता है उपरोक्त दोनों प्रकार के लवण को मापता है, ठीक है। उसके बाद रेतीली मिट्टी पाई जाती है, तो रेतीली मिट्टी शुष्क एवं अर्धशुष्क क्षेत्र में पाई जाती है। कार्बनिक पदार्थ में कार्बनिक कार्बन की मात्रा जो होती है वह अट्ठावन प्रतिशत होती है। जिप्सम की अधिक मात्रा उपलब्ध होती है कहाँ पर? राजस्थान में होती है। निम्न में सूखा प्रभावित क्षेत्र में किस फसल की खेती नहीं की जाती है? तो जो है आपकी सूखा प्रभावित क्षेत्र में हम गन्ने की खेती नहीं कर सकते हैं, बिकॉज गन्ने के लिए हमें ज़्यादा सबसे ज़्यादा जल की आवश्यकता होती है, ठीक है। उसके बाद सूखा बढ़ाने, सूखा बढ़ाने का प्राकृतिक कारक है, तो कम वर्षा, अधिक फसल उगाना और अधिक चराई, ये तीनों आपके प्राकृतिक कारक हैं, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, अधिक वनों की कटाई का परिणाम, अधिक वनों की कटाई का परिणाम मृदा कटाव, मृदा प्रदूषण, मृदा कटाव, मृदा प्रदूषण और आपका बाढ़, उपरोक्त सभी जो हैं ये आपके कटाई के, वनों की कटाई के परिणाम हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन जो है वह है आपका क्या है, आ, निम्न में से क्षारीय मृदाओं को सुधारने में प्रयुक्त नहीं होता है। तो निम्न में से क्षारीय मृदाओं को सुधारने में प्रयुक्त नहीं होता है, क्या नहीं होता है? तो निम्न में से क्षारीय मृदाओं को सुधारने में प्रयुक्त नहीं होता है चूना, ठीक है, बिकॉज चूने का प्रयोग हम अम्लीय मृदा को सुधारने में करते हैं। अब अगली है आपका रेत के टीले बनते हैं, तो रेत के टीले बनते हैं बलुई मृदा में। जल का बिल मृदा के लिए उपयुक्त फसल है, यानी कि most suitable crop for water logged soil in jute. Jute जो है वह है वाटर लॉग्ड सॉइल के लिए उपयुक्त है। जूट की हमने वैरायटी बताई थी आपको जे आर सी दो सौ बारह और जे आर ओ छः सौ बत्तीस, ये जो दोनों वैरायटी हैं ये आपकी जूट की जलाक्रांत मृदाओं में उगने वाली वैरायटी है। भारत में टपक सिंचाई का आगमन हुआ था इजराइल में, कहाँ पर हुआ था? इजराइल में हुआ था, ठीक है। कजरी स्थित है कहाँ पर? जोधपुर, यानी कि इसका साइंटिफिक, इसका पूरा नाम होता है central arid zone research institute, Jodhpur Rajasthan में स्थित है, ठीक है। N B S S and L U P यानी कि national bureau of soil, soil science and land use planning स्थित है कहाँ पर? नई दिल्ली में स्थित है। जिप्सम में पाया जाता है, जिप्सम में आपका तेईस परसेंट कैल्शियम और साढ़े अठारह यानी कि अठारह पॉइंट पाँच परसेंट सल्फर पाया जाता है, तो इसका ऑप्शन बी राइट आंसर है। आ, तेईस पॉइंट वो पर तेईस परसेंट कैल्शियम और अठारह पॉइंट छः परसेंट सल्फर, ठीक है। उसके बाद अगला है मृदा उपयोगिता वर्गीकरण के अनुसार कृषि के लिए उपयोगी वर्ग है, तो वह है आपका पहले से चार, यानी कि एक से लेकर चार तक में हम कृषि कर सकते हैं, उसके बाद हम कृषि नहीं कर सकते हैं। मृदा अपरदन के लिए उत्तरदायी कारक है तो वनों की कटाई, अधिक चराई, स्थानांतरण खेती, ये सभी आपके कारक हैं। तो उपरोक्त तो सभी option D is the right answer, उपरोक्त सभी। मृदा निम्नीकरण के लिए उत्तरदायी कारक है तो वह जो है मृदा निम्नीकरण के लिए जो उत्तरदायी कारक होगा, इसे जो है इसे जो है मृदा निम्नीकरण के लिए, डिग्रेडेशन के लिए मृदा अपरदन, लवणीयता एवं क्षारीयता, कार्बनिक अपशिष्ट, तो इसके उपरोक्त सभी इसमें जो है सही होंगे। उसके बाद अगला जो है आपका कंटूर बंड का प्रयोग। कंटूर बंड का प्रयोग हम जो है कम वर्षा वाले क्षेत्र और अधिक वर्षा वाले क्षेत्र दोनों में हम कर लेते हैं, तो यहाँ पर ए और बी दोनों ऑप्शन सही होंगे। सूखा की भयंकर अवस्था को हम अकाल कह देते हैं। अमोनियम सल्फेट एवं कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट उर्वरक भूमि सुधार के लिए उपयोगी होते हैं। तो जो अमोनियम सल्फेट होता है और आपका calcium ammonium C A N, calcium ammonium nitrate उर्वरक भूमि सुधार के लिए उपयोगी हैं। कौन सी? अम्लीय और क्षारीय दोनों भूमियों के लिए सुधार के लिए उपयोगी है, बिकॉज अमोनियम सल्फेट अम्लीय मृदा के लिए हो गया और कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट जो है यह आपका क्षारीय मृदा सुधारने के लिए हो गया। क्षारीय मृदा सुधारने के लिए नहीं बल्कि कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट जो होता है यह आपका क्षारीय उर्वरक होता है और अमोनियम सल्फेट जो होता है यह आप, आपका अम्लीय उर्वरक होता है। उसके बाद चूना युक्त मृदा का निर्माण होता है, तो चूना युक्त मृदा का निर्माण शुष्क एवं नम क्षेत्र में होता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि मृदा का निम्नीकरण होता है, इसका क्वेश्चन, इसका आंसर आप क्लियर कर लेना, क्लियर जो नहीं है, ठीक है। निम्न में से अयोग्य बंजर भूमि है नग्न पथरीले क्षेत्र, यानी कि बैरन रॉकी एरिया। उसके बाद अगला है पायराइट का सूत्र एफ ई एस टू होता है। कौन सा उर्वरक मृदा की अम्लता उत्पन्न करता है, तो कौन सा अमोनियम सल्फेट होता है। नाइट्रीकरण प्रक्रिया अधिक होती है, तो इसका जो है आपका वर्षा ऋतु में सबसे अधिक नाइट्रीकरण प्रक्रिया होती है। ये आपके हो गए साठ के साठों क्वेश्चन ग्यारह मिनट में, ठीक है। तो ये वीडियो आपका कंप्लीट होता है, soil science का पूरा का पूरा जो है आपका कोर्स कंप्लीट होता है। तो आई होप कि आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। कल आपका पेपर अच्छा जाए, बेस्ट ऑफ लक कल के लिए। Thank you very much. Channel को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और जितने भी आपके एग्रीकल्चर से रिलेटेड कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं उसकी तैयारी करने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपसे आगे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।